अब मंडे नाइट रॉ पर तो खलबली मची गई जब बिगी ने सक्सेसफुली कैश इन करके डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियनशिप को जीत लिया, लेकिन गाइस रॉ खत्म होने के बाद भी रिएक्शंस काफी ज्यादा आ रहे हैं, इंक्लूडिंग Roman Reigns. तो गाइस ये सारी चीजें तो आपको जानने को मिलेंगी इस वीडियो के अंदर, लेकिन गाइस डब्ल्यू डब्ल्यू का आज का प्लान नहीं था बिगी को चैंपियन बनाने का, कैश इन करने का, किसी और डेट के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू ने इसको कुछ प्लान, प्लान किया था। तो गाइस अंदर की बातें इस वीडियो के अंदर है, बस आप लोग वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहना। तो फिर देर किस बात की, शुरू करते हैं।
Okay. Hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter.
सबसे पहले तो गाइस मैं आपको ये बता दूं कि ये जो बिगी का आज कैश इन करके चैंपियन बनना है ना, ये बहुत ज्यादा बड़ी बात है, मतलब सच में बड़ी बात है, बहुत बिग डील है। अब ऑब्वियसली कोई जब बंदा पहली बार डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियन बनता है तो ये बड़ी बात होती है, क्योंकि ये सबसे बड़ा डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर टाइटल है, इतने सालों से डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर है। अब ये बात अगर आपको अब भी समझ में नहीं आती तो गाइस डब्ल्यू डब्ल्यू का इस समय ट्विटर अकाउंट जो है वो कुछ इस हाल में है। अगर आपको समझ नहीं आया तो मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ। डब्ल्यू डब्ल्यू ने जो अपना ट्विटर का नाम है ना उसको ही चेंज कर दिया, और जो नाम है वो डब्ल्यू डब्ल्यू नहीं रह गया, बल्कि वो नाम है Big E is W W champion. तो आप लोग देख सकते हो कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने अपने ट्विटर के नेम को ही चेंज कर दिया है। इतनी बड़ी डील डब्ल्यू डब्ल्यू बिगी के चैंपियन बनने को समझ रही है, यानी डब्ल्यू डब्ल्यू इस तरीके से पूरा मार्केट एडवर्टाइज कर रही है, पूरा प्रमोट कर रही है कि हाँ भैया देख लो बिगी आ गया है मार्केट में, बिगी हमारा चैंपियन बन गया। तो इससे आप लोग आइडिया लगा सकते हो कि बिगी का चैंपियन बनना इस समय कितनी बड़ी बात है। तो भाई इसको हल्के में लेने की कहीं से भी जरूरत नहीं है। डब्ल्यू डब्ल्यू ने शायद कुछ बहुत बड़े प्लान सोच कर रखे हुए हैं और सच में बिगी का चैंपियन बनना बड़ी बात है। वैसे अगर आपने रॉ की वीडियो नहीं देखी भाई तो सुबह वो आ चुकी है चैनल के ऊपर, डिस्क्रिप्शन में लिंक है या फिर आई बटन पर है, पूरा सब बताया हुआ है कि कैसे कैश हुआ क्या हुआ, तो उसको जाकर आप लोग देख सकते हो। तो भाई लग रहा है कि कुछ बवाल मचने वाला है भाई, बिगी के चैंपियन बनने से कोई छोटी मोटी बात नहीं हुई है। खैर हम लोग अपनी अगली स्टोरी के ऊपर आते हैं और बात करते हैं गाइस डब्ल्यू डब्ल्यू के ड्राफ्ट की। तो जैसे मैंने आपको बताया था, अगर आप लोग एक्टिव चैटर हो तो भाई डब्ल्यू डब्ल्यू से पहले ही आपको यहाँ पर काफी सारी बातें जानने को मिल जाती हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि डब्ल्यू डब्ल्यू प्लान कर रही है कि पहले जो ड्राफ्ट की डेट होगी वो पहली अक्टूबर को होगी, यानी एक अक्टूबर को होगी स्मैकडाउन को, और उसके बाद चार अक्टूबर को जो है डब्ल्यू डब्ल्यू रॉ पर ड्राफ्ट करेगी। तो आज डब्ल्यू डब्ल्यू ने अगर आपने रॉ पूरी देखी होगी तो वहीं पर अनाउंस कर दिया था ऑफिशियली कि पहली अक्टूबर को जो है स्मैकडाउन से ड्राफ्ट शुरू होगा और उसके बाद चार अक्टूबर को जो ड्राफ्ट है वो खत्म हो जाएगा। तो देखते हैं अब ड्राफ्ट के अराउंड क्या इंटरेस्टिंग चीजें होती हैं। वैसे जब ड्राफ्ट होता है तो कुछ अलग सा माहौल बन जाता है, हमको भी इंटरेस्ट आता है देखने में कि भैया कौन बंदा किधर से किधर जा रहा है, कुछ रेटिंग्स बढ़ने का भी सीन बन जाता है। और मेरे ख्याल से रॉ ड्राफ्ट से काफी सारी उम्मीदें भी लगाकर बैठा होगा कि भैया हमारे पास थोड़े स्टार्स की कमी है, क्या पता अच्छे स्टार्स आ जाएं। तो देखते हैं ड्राफ्ट क्या होता है, क्योंकि अब ऑफिशियली अनाउंस हो गया और डब्ल्यू डब्ल्यू अब इसकी तरफ जो है लीड करेगी। तो देखते हैं ड्राफ्ट के अराउंड हमको क्या सारी चीजें देखने को मिलती है। और गाइस हम लोग चलते हैं अपनी अगली स्टोरी की तरफ और अब बात करते हैं कुछ अंदर की बातों के बारे में, जिसको जानने में मुझे पता है आप लोगों का बहुत ज्यादा इंटरेस्ट रहता है। जैसे मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में कहा, डब्ल्यू डब्ल्यू ने गाइस अपने प्लान्स को चेंज किया। एक्चुअल में डब्ल्यू डब्ल्यू का आज की रॉ में बिगी का कैश इन करने का और उनको चैंपियनशिप जितवाने का कोई प्लान ही नहीं था, क्योंकि गाइस एंड्रू जैरियन की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग डब्ल्यू डब्ल्यू ने जो ड्राफ्ट की डेट है, यानी कि चार अक्टूबर की जो डेट है, यानी कि मंडे नाइट रॉ की ड्राफ्ट की डेट पर एक्चुअल में प्लान किया हुआ था बिगी के लिए कि उस डेट पर वो कैश इन करेंगे और उस डेट पर उनको चैंपियनशिप जितवाने के प्लान्स थे। लेकिन कुछ सम रीजंस की वजह से आपको पता है विंस मैकमैहन अपने प्लान्स में चेंजेस करते रहते हैं। मैं आपसे कहता नहीं हूँ, अभी से अगर विंस मैकमैहन कोई चीज़ की प्लानिंग कर रहे हैं तो उसकी गारंटी नहीं है कि वो चीज़ होगी ही होगी, क्योंकि उनके दिमाग की कभी भी बत्ती जलती है, कभी सटकती है, वो कुछ भी प्लान्स में चेंज करते हैं। और गाइस आज हमको शो के ऊपर वही देखने को मिला और यही शायद एक मेजर रीजन भी है कि क्यों डब्ल्यू डब्ल्यू ने वो जो एक्सट्रीम रूल्स का मैच है ना उसको एक्सट्रीम रूल्स से हटाकर रॉ पर कर दिया। उन्होंने सोचा होगा कि जब भाई रॉ के ऊपर हमने कैश इन प्लान किया ही है तो क्यों ना बड़ी चीज के अंदर एक और बड़ी चीज की जाए, क्यों ना ऑलरेडी एक डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियनशिप का मैच रखते हैं ताकि फैंस को भी लगे कि भाई शायद यहाँ पर कुछ बड़ा हो सकता है। और जब जब कहते हैं ना कि थोड़ा सा लोहा गर्म हो तभी हथौड़ा मार देना चाहिए, तो वैसे ही डब्ल्यू डब्ल्यू ने कुछ सीन किया और आज जो है उन्होंने टाइटल चेंज कर दिया शो के ऊपर, जब बिगी ने कर दिया सक्सेसफुल कैश इन। अब डब्ल्यू डब्ल्यू ने चीजों को रश कर दिया ऑलरेडी बिगी को भाई अब वो रॉ पर ही ड्राफ्ट हो चुके हैं, क्योंकि आपको पता है डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियनशिप रॉ के ऊपर है। वैसे शायद हो सकता था कि वो ड्राफ्ट के सहारे से होते, उसके बाद वो आते रॉ के ऊपर। अब देखते हैं न्यू डे का क्या प्लान होता है, क्योंकि अब बिगी के ड्राफ्ट बिना मतलब चैंपियन बनने से वो रॉ के ऊपर आ चुके हैं, तो जो न्यू डे है वो सेम पेज सेम ब्रांड के ऊपर आ चुकी है। देखते हैं ड्राफ्ट के अंदर क्या वो सेम पेज पर रहते हैं या फिर उनकी डब्ल्यू डब्ल्यू को तोड़ने की प्लानिंग जो है वो फिर से शुरू हो जाती है। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और जल्दी से बात करते हैं स्मैकडाउन की व्यूअरशिप के बारे में। आपसे प्रॉमिस किया था कि ओवरनाइट नंबर्स नहीं, इस बार आपको एक्चुअल व्यूअर्स भी बताऊंगा। तो गाइस इस साल की डब्ल्यू डब्ल्यू की स्मैकडाउन के हाईएस्ट नंबर्स लेकर आए हैं ब्रॉक लेसनर के रिटर्न। तो भाई भाई ब्रॉक लेसनर को यहाँ पर thank you बोल लो, क्योंकि इस हफ्ते जो स्मैकडाउन की व्यूअरशिप रही है वो थी 2.383 मिलियन व्यूअर्स। मैं आपको बता दूं कि जो रॉयल रंबल का गो होम एडिशन था एग्जैक्टली उतनी ही स्मैकडाउन की व्यूअरशिप है। इस साल की जो हाईएस्ट व्यूअरशिप थी वो रॉयल रंबल के अराउंड आई थी, तो एग्जैक्टली उतनी ही व्यूअरशिप है, तो आप कह सकते हो जो हाईएस्ट व्यूअरशिप थी उसको टाई कर लिया है इस हफ्ते की स्मैकडाउन ने। तो भाई क्लियर है, जब ब्रॉक लेसनर आएंगे तो शो पर रेटिंग्स भी आएगी। और वैसे भी सुपर स्मैकडाउन थी, मेडिसन स्क्वायर गार्डन से थी, ऑलरेडी हाईएस्ट ग्रॉसिंग वाला स्मैकडाउन एवर का एपिसोड तो था ही, डब्ल्यू डब्ल्यू की सबसे तगड़ी कमाई हुई थी, तो रेटिंग्स भी इसको अच्छी लेकर आनी थी। और वैसे भी स्मैकडाउन को तो आपको पता है रेटिंग्स के मामले में ज़्यादा ऐसे दिक्कत होती नहीं है, कोई सोचने वाली बात होती नहीं है। तो और वही सीन हमको स्मैकडाउन के साथ इस हफ्ते भी रेटिंग्स के साथ देखने को मिला है। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और जरा बिगी के रिएक्शंस की बात करते हैं कि भाई उनका क्या कहना था अपनी चैंपियनशिप को जीतने के बाद। तो बैक स्टेज उनका यहाँ पर एक इंटरव्यू हो रहा था जहां पर उन्होंने कहा कि भाई अभी भी उनको गूज बम्स आ रहे हैं कि वो डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियनशिप को जीत गए। उनके साथ जो एक जेवियर वुड्स और उनके partner former W W champion Kofi Kingston भी होते हैं, और वो कहते हैं कि वो कैसे उस टाइम को याद करते हैं कि जब वो टेलीविजन पर आने के लिए भी सर्वाइव कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कैसे उन तीनों ने काफ़ी ज़्यादा मेहनत करी और उनके लिए ये सपना साकार होने जैसा है कि उन्होंने कैश इन किया, वो जीते और भाई तीनों बंदे आकर साथ में सेलिब्रेट कर रहे हैं। इससे बढ़िया मोमेंट उनके लिए क्या हो सकता है। और एंड में यहाँ पर जो एक्जेवियर वुड्स है वो इसी तरीके से उनका जो स्टाइल नहीं होता कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियन जिस तरीके से सेलिब्रेट करते हैं वो कर रहे होते हैं। और भाई काफ़ी खुशनुमा सा यहाँ पर बिगी के लिए माहौल था और कुछ इस तरीके से उनकी यहाँ पर जो है विक्ट्री स्पीच होती है चैंपियनशिप जीतने के बाद। तो भाई बिगी का यहाँ पर जो एरा है वो शुरू हो चुका है।
और अब देखते हैं रॉ के ऊपर उनके लिए क्या प्लान्स होते हैं। लेकिन भाई ये तो था उनका रिएक्शन। लेकिन गाइस मैं आपको बता दूं ट्विटर के ऊपर रिएक्शंस की बाढ़ आ चुकी है, हर एक बंदे ने गाइस ट्विटर के ऊपर रिएक्ट किया है। अब मैं आपको सबके रिएक्शन तो नहीं बता सकता, लेकिन कुछ के रिएक्शन जरूर बता सकता हूँ। बेली का यहाँ पर आप लोग ट्वीट देख सकते हो, जहाँ पर उन्होंने बहुत बड़ा सा ये लिखा है, जहाँ पर वो वीडियो गेम खेल रही है बिगी के बिगी के साथ। इसके अलावा चैट गेबल ने भी यहाँ पर एक बड़ा सा ट्वीट लिखा है, जहाँ पर बड़ा सा तो नहीं वैसे छोटा ही लिखा है, जहाँ पर उन्होंने कहा कि मुझे याद नहीं है कि लास्ट टाइम वो इतना ज़्यादा कब सच में खुश थे। मतलब सब ना सारे के सारे लोग एक्चुअल में जेन्युइनली हैप्पी हैं बिगी के लिए कि भाई ये बंदा डिजर्व करता था और सच में ये चैंपियनशिप को जीत गया। और और यही बात जो है चैट गेबल भी यहाँ पर लिख रहे हैं। कीथ ली ने भी यहाँ पर ऐसे ऐसे वाली जीआईएफ लगाई कि हाँ भैया देख रहा हूँ मैं भी कि तू चैंपियनशिप जीत गया है। इसके अलावा यहाँ पर शिंसुके नाकामुरा ने भी बिग ई करके टैग किया बिगी को, हैप्पीनेस यहाँ पर सिजारो ने लिखा हुआ है। मतलब सारे के सारे बंदे जो रिएक्ट कर रहे हैं ना वो खुश हैं बिगी की चैंपियनशिप विक्ट्री को लेकर। बैकी लिंच ने भी यहाँ पर द बेस्ट करके कॉन्ग्रेचुलेट किया बिगी को। लेकिन गाइस Roman Reigns का सबसे इंटरेस्टिंग रिएक्शन है बिगी के चैंपियनशिप विक्ट्री को लेकर। अब आपको पता है Roman Reigns या Bobby Lashley में से कोई एक ही टारगेट होना था बिगी का, क्योंकि इस समय पता है आपको Roman Reigns यूनिवर्सल चैंपियन और Bobby Lashley WWE champion थे, तो ऐसे में इन दोनों में से कोई एक निशाना होना था। तो Roman Reigns ने गाइस सिंपली दो वर्ड्स लिखे हैं ट्विटर के ऊपर और उनका रिएक्शन आप लोग देख सकते हो इस समय यहाँ पर आपकी स्क्रीन के ऊपर, जहां पर उन्होंने सिंपली लिखा हुआ है स्मार्ट डिसीजन। यानी Roman Reigns यहाँ पर यह कह रहे हैं कि भाई बिगी तुम बड़े स्मार्ट हो, तुमने स्मार्ट डिसीजन लिया हुआ है, क्योंकि Roman Reigns यहाँ पर ये बताना चाह रहे हैं कि अगर गलती से भी तुमने ये सोचा होता कि तुम मेरे ऊपर कैश इन करो तो भाई तुम्हारी ये जो ट्रिक है, तुम्हारी ये जो तुम्हारी ये जो सोच है वो गलत हो जाती, क्योंकि मेरे ऊपर कैश इन करके तुम्हारा फायदा नहीं होता और तुम्हारा जो कैश इन है वो फेल हो जाता। तो तुम्हारा जो डिसीजन है लैशली के ऊपर कैश इन करने का वो स्मार्ट है और शायद इसी वजह से तुम चैंपियन हो। वैसे Roman Reigns के ऊपर जो एक तरीके से कह सकते हैं ना थोड़ा सा भी खतरा था कि बिगी के कैश इन की वजह से क्या पता उनकी जो चैंपियनशिप है यूनिवर्सल चैंपियनशिप वो खतरे में आ सकती थी, वो खतरा भी अब जा चुका है। तो थोड़ा जो Roman Reigns की चैंपियनशिप के ऊपर खतरा था वो यहाँ पर अब दूर है और बिगी चैंपियन है। Let's see, क्या पता सर्वाइवर सीरीज के अराउंड अगर Roman Reigns और बिगी दोनों ही चैंपियन होते हैं तो क्या पता इनके बीच कोई मैच हो जाए। बाकी डाउन द लाइन अगर दोनों आपस में भिड़ते हैं तो फिर देखते हैं भाई कौन किससे तगड़ा साबित होता है। लेकिन फिलहाल के लिए हमारी जो वीडियो थी वो यहीं तक की थी। अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कर दो, रॉ की वीडियो जाकर देखो डिस्क्रिप्शन से, चैनल को आप लोग कर सकते हो सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को on, and see you guys in my next video.